सिद्धार्थ मल्होत्रा और Kiara Advani की शादी के बारे में काफ़ी समय से अफवाहें उड़ती आई हैं और अब बॉलीवुड हंगामा के सूत्रों की माने तो ये शादी दिसंबर में होने जा रही है। रिपोर्ट्स के अनुसार सिद्धार्थ मल्होत्रा और Kiara Advani दिसंबर 2022 में सात फेरे लेने जा रहे हैं। चूंकि अब इस शादी में काफ़ी कम वक्त बचा है, इसलिए शादी की तैयारियां जोर शोर से शुरू हो चुकी हैं। दोनों ही परिवार फटाफट शादी से जुड़ी तैयारियां और काम पूरा करने में जुट गए हैं। सिद्धार्थ और कियारा दोनों ही इस साल शादी के बंधन में बंध जाना चाहते हैं। फिलहाल माना जा रहा है कि ये शादी बेहद निजी समारोह होगा, लेकिन शादी के बाद सिद्धार्थ और कियारा मुंबई में अपने दोस्तों को रिसेप्शन जरूर देंगे। लेकिन इस शादी में करण जौहर शामिल होंगे, क्योंकि करण जौहर पहले ही सिद्धार्थ मल्होत्रा को वार्निंग दे चुके हैं कि उन्हें इस शादी से काटने की सोचे भी ना। गौरतलब है कि सिद्धार्थ मल्होत्रा और Kiara Advani एक साथ फिल्म शेरशाह में नजर आए थे। इस फिल्म की शूटिंग के दौरान ही दोनों करीब आए। हालांकि दोनों एक दूसरे को पहले से जानते थे और एक कॉमन फ्रेंड की पार्टी में मिले थे। शेरशाह की रिलीज के बाद अफवाहें ये भी थी कि सिद्धार्थ और कियारा का ब्रेकअप हो चुका है। इन अफवाहों के बीच वो दोनों अक्सर हॉलीडे ट्रिप पर एक साथ दिखाई दिए। अफवाहों के अनुसार दोनों का रिलेशनशिप बचाने के लिए करण जौहर ने भी कुछ कदम उठाए और उन्हें समझाया था, जिसके बाद दोनों का रिश्ता और मजबूत हो गया। कॉफी विद करण के इस सीजन में सिद्धार्थ और कियारा दोनों की शादी की चर्चा काफी तेजी से हुई। करण जौहर ने Kiara Advani को वादा किया कि वो उनकी शादी में शाहिद कपूर के साथ डोला रे डोला पर डांस करेंगे। शाहिद कपूर Kiara Advani के काफी अच्छे दोस्त हैं। वहीं विकी कौशल ने भी सिद्धार्थ मल्होत्रा की बारात में नाचने का वादा किया और उन्हें जल्दी ही शादी करने की सलाह दी। अगर वाकई सिद्धार्थ और कियारा की शादी से जुड़ी ये खबर सच है तो फिर फैंस की खुशी का ठिकाना नहीं है। दोनों को हाल ही में एक एड में साथ देखकर फैंस ने वैसे भी इनकी जोड़ी पर मुहर लगा दी है।